नमस्कार भाइयों, मैं राजस्थान गोट फार्म ओनर जय तोषिक बोल रहा हूँ। मेरा फार्म राजस्थान अजमेर में है। अजमेर से 15 किलोमीटर ब्यावर रोड, उदयपुर जोधपुर हाईवे पे पे स्थित है राजस्थान गोट फार्म विलेज बावंता के अंदर, RAJASTHAN GOAT FARM RAJASTHAN GOAT FARM के नाम से। अभी जो लोट में मैं बकरे दिखाने जा रहा हूँ, ये जंगल से कलेक्ट किए हुए बकरे हैं सारे के सारे, और ये पीपीआर वैक्सीन किए हुए माल है। ठीक है, ये रेट की बात नहीं करूँगा भाई, बंदों को रेट बहुत ज़्यादा लगता है मेरा, मैं रेट की बात करूँगा नहीं, क्योंकि मेरा लोड क्वांटिटी में बेचने का होता है। जो बंदा समझदार होता है ना, उसे ये चीज़ समझता आता है, रेट का समझ में आता है। बाकी तो हर बंदे मेरे कमेंट करता है तो मुझे भी बहुत इरिटेट और ख़राब लगता है कि भाई इनको पता ही नहीं है कि भाई रेटों के क्या चल रहा है, बस अंदाजे से अपने ती टोक देते कि हाँ इस रेट में, इस रेट में, वो मैं नहीं बताऊँगा। लेकिन ये एक, एक वज़न बता देता हूँ, इसमें 25, कम से कम 25 किलो से लेके इसमें 45 किलो तक के बकरे हैं। वो सारे अदंत है, कोई दो दांत या 12 महीने का बच्चा नहीं है। इसमें लगभग 5-6 महीने से लेकर 8 महीने तक के बच्चे हैं और भाई अच्छी ग्रोथ वाले हैं। ये दुबले पतले इस टाइम इस मौसम में थोड़ा आपको लगना ही है। और ये बता दूँ, ये सारा पीपीआर वैक्सीन किया हुआ माल है और किसी बंदे का पालने पाल रखा है ये किसी ने स्टॉक में, है ना। और इसमें सारा जंगल से कलेक्ट किया हुआ माल है, एक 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 बच्चा सेलेक्ट करके पाला हुआ है। तो जंगल से कलेक्ट किया हुआ माल है ना भैया, मंडी के माल से दो पैसे ज़्यादा लगेगा, ये बात ध्यान रखना। मंडी के माल से और जंगल के माल में बहुत फ़र्क है मेरे भाई। मंडी से आपको तुरंत माल मिल जाता है, ये मैं मानता हूँ, लेकिन आप ले जाके देखना वो बीमार ही पड़ेगा। तो आप मंडी के माल में मत फंसो मेरे भाई। देखो जल्दबाजी, अगर आप यहाँ अजमेर आ जाते हो और मुझे आज का आज माल चाहिए, ये मुझे कल तक माल चाहिए, तो वो आप मंडी से ही मिलेगा, जंगल से नहीं मिलेगा। इतना जल्दी हमें नहीं मिलता, आपको कहाँ दे दें भाई। लेकिन बहुत जल्दबाजी जो बंदे करते हैं ना, उसे ऐसा ही माल मिलता है। तो आप ये चीज़ क्यों बता रहा हूँ, मैं एक बार खुलासा कर देता हूँ। मंडी और जंगल के माल में क्या फ़र्क है। जाता मंडी से, जंगल से ही है मंडी का माल, मैं मानता हूँ ये चीज़, लेकिन क्या प्रॉब्लम होती है मैं बता देता हूँ। मंडी का माल जब मंडी में जाता है ना जंगल से, तो पहले जो खरीदता खरीदता है वो खरीदने वाला बंदा उसे दबा के खिलाता है, ठीक है, अनसन जितना खाता खिलाता है, क्योंकि खिला के ले जाएगा तभी बिकेगा। वो दबा के खिला के अनाज अनाज सब दबा के खिलाता, फिर वो गाड़ी में लोड करता दबा के। ऐसे नहीं आराम से कभी नहीं करना उसको, तो क्या जाते बेचना है तो हर चीज़ वो ऐसे ही करेगा, दबा के उसे गाड़ी भर देता है, जिससे बकरी को कितना इतनी इम्यूनिटी डाउन हो जाती है। मतलब इसका जो हंड्रेड परसेंट लेवल रहता है ना बच्चे का, जो मतलब ताकत, वो मंडी पे जाते जाते उसको जीरो परसेंट किसी ताकत हो जाती है। अगर इम्यूनिटी डाउन हो गई तो आपको पता है यार भाई, जिस बंदे की आप खुद सोचो, जिसकी एनर्जी ख़त्म हो जाती है उसकी हालत होती है कुछ काम करने की नहीं होती, तो उसको क्या फिर बीमारियों से झगड़ा जाता है, फिर वो मंडी में जाते हैं इन्फेक्टेड हो जाता है, hundred to hundred percent infected हो जाएगा। वो उस टाइम नहीं दिखेगा आपको, दिखेगा कब, दो तीन चार दिन के बाद। वो इन्फेक्टेड का असर तीन चार दिन के बाद आएगा। तो आप खुद समझदार करो भैया, ऐसी चीज़ मत लो। जल्दबाजी में तो मंडी से माल ले लेते हो, ठीक है, मेरी बात मानो भाई, बढ़िया अच्छी बात है, लेकिन मैं इसलिए मना करता हूँ मंडी का माल नहीं दूंगा। अगर कोई बंदा ऑर्डर लगाता हो तो मंडी का माल नहीं मिलेगा, ये हंड्रेड टू हंड्रेड परसेंट है मेरा, ठीक है। लेकिन ये कहता है ना कि भाई मुझे सस्ता मिल रहा है, 230 में मिल रहा है, 240 मिल रहा है, 250 मिल रहा है, 280 मिल रहा है, तो मेरे भाई जिसके पास जिसको मिल रहा है वहीं से ले लो, वो लेके ट्राई कर लो, ठीक है। जल्दबाजी से माल लेना, देखो जल्दबाजी का माल क्या है, कटिंग का चाहिए तो जल्दबाजी मंडी से ही देगा भाई, बंदा कोई भी हो कटिंग का माल जल्दी मंडी से देगा। पालने वाली चीज़ लेनी है ना तो दो दो एक दो दिन वेट करो, ऑर्डर लगा के वेट करो, जंगल से लेना तो, क्योंकि जंगल में आप भी घूम के देख लो मेरे भाई, जंगल से माल महंगा ही मिलेगा, थोड़ा महंगा मिलेगा मंडी से, लेकिन वो चीज़ देखो भाई, जब किसान की ज़रूरत होती है ना तभी माल बेचता है। अब बिना ज़रूरत के आप माल खरीदने जाओगे ना तो महंगा ही पड़ेगा, ठीक है। तो वो जब ज़रूरत होती है, जब पैसे की ज़रूरत होती है तभी वो हिसाब से रेट बताता है, ठीक है। और बाकी तो आप मंडी से ले सकते हो, कोई दिक्कत नहीं, मैंने एक बार बता दिया भाई क्लियर क्यों बीमार होता है। अब और मेरे भाई जो बंदा भी मंडी से माल लिया ना उसे ये ज़रूर कमेंट करके बताना, क्या मंडी से माल लेके आप फार्मिंग में सक्सेस हुए हो या फार्मिंग आगे बढ़ चुके हो, ये ज़रूर बताना मेरे को भाई, क्योंकि अगले बंदे को इस चीज़ की, जो नया बंदा डालने जा रहा है ना फार्मिंग, वो मंडी से लेने की सोचता है कि भाई मंडी में सस्ता मिल जाता है। और मंडी में भी सस्ता नहीं मिलता मेरे भाई, आपकी सोच है कि सस्ता मिल जाता है, लेकिन एक बार ये चीज़ ट्राई करना, आप मंडी से भी ले लेना माल, लेके उसे जाके घर पे तोलना, क्या आपको 220 में पड़ा, 230 में या 240, 280, क्या रेट में पड़ा, आपको अंदाज़ा पड़ेगा। अच्छी चीज़ की बात कर रहा हूँ, कट्टू के माल की बात नहीं कर रहा हूँ। ये चीज़ भी ध्यान रखना, कट्टू माल की नहीं। ये देखो इसमें सारा है, जंगल से कलेक्ट किया माल और एकदम सेटल हो जाता है, किसी तरह की कोई शिकायत नहीं आती है। मैंने मैं खुद जंगल घूमता हूँ ना तो मुझे ये चीज़ मालूम पड़ती है कि मंडी के माल से और जंगल के माल में बहुत अंतर होता है। दो पैसे ज़्यादा लगेंगे मेरे भाई, ये मैं लिख के दे रहा हूँ, दो पैसे ज़्यादा लगेंगे, लेकिन बीमारी नहीं आएगी, किसी तरह की रिकवर बच्चा वेट लॉस नहीं करेगा, या किसी तरह की कोई किसी तरह की निमोनिया, जुकाम, दस्त, कोई भी शिकायत नहीं आएगी जंगल के माल में। जंगल जाता जंगल से ही है मंडी में माल, लेकिन मंडी से जाते जाते वो इन्फेक्टेड हो जाता है, क्योंकि जो जानवर जैसे जैसे अभी देखो मैं बताऊँ, मैंने जंगल से माल खरीदा, ठीक है, तो मैं जंगल में ख़रीद के उसको बकरे को भूखा थोड़ी ले जाऊँगा भाई, उसको दबा के खिलाऊंगा जितना उसे खा सकते वो अपनी लिमिट से ज़्यादा ही खाएगा। दाना में देखो, अगर दाना उसके पास रख देगा तो अपनी लिमिट से ज़्यादा दाना खा लेगा, फिर उसको गुड़ का दबा के पानी पिला दूंगा, ठीक है, फिर उसको गाड़ी में दबा के भर दूंगा, उसमें पचास बकरे आने के गाड़ी में उसमें साठ सत्तर भर दूंगा, ठीक है। फिर वो यहाँ से रास्ते में जाएगा, ऐसे डोलेगा अंदर के अंदर, उसका पेट की एनर्जी उसको और इसकी इतनी हीटिंग होती है गाड़ी के अंदर, जितना जबा के डालते हो बहुत एनर्जी, वो बकरे की उसकी हालत नहीं होती खड़े रहने की, फिर भी वो मंडी में खड़े दिन भर रहता है, ठीक है। रहने के बाद आप उसको ले जाते हो, वहाँ से उठाते हो हाथों हाथ और वापस गाड़ी में डाल देते हो, वापस आप ले जाते हो चार सौ किलोमीटर, आठ सौ किलोमीटर। अब देखो आप खुद सोचो भाई, बकरा कितना थक जाता है।
कितनी इम्यूनिटी डाउन हो जाती है उसकी। सोचा है कभी? नहीं सोचा। फिर वो जाके वहाँ आप कहते हो कि यार ये बकरा सेटल नहीं हो रहा है राजस्थान के बकरे सेटल नहीं होते हैं या नहीं होते अरे सेटल कहाँ होगा मेरे भाई, दिमाग लगा के सोचो एक बार, क्या आपने कैसे, क्या कैसे बकरे रखे हैं तो वो सेटल होगा। आप एक बार आप सोचो, आप यहाँ से राजस्थान से ऐसे दबा के इसमें जा रहे हो, इसमें जा रहे हो, आप जाते जाते घर पे जाते जाते आप खुद बीमार हो जाओगे। ये तो जानवर है, ठीक है। इस चीज़ को समझ के काम करो भाई। अगर फार्मिंग में आपको सक्सेस होना है, आप सोचते हो कि राजस्थान के बकरे कभी सेटल नहीं होते, हर बंदे से यही वीडियो में यही मैं सुनता हूँ, सेटल करना पड़ता है, दिमाग से सोच के फार्मिंग करना पड़ता है। ये नहीं कि हाँ फार्म वाला है आपको 320 ज़्यादा लगा रहे हैं। अरे मेरे भाई 320 लगा रहे, दिमाग लगा के सोचो क्या मैं यह कर सकता हूँ सस्ता। तो देखो एक हर बंदा फार्मिंग पे कोई गलत नहीं ठहराता, मतलब कोई ट्रेडर कोई गलत नहीं सहना था, गलती आपकी भी होती है भाई कुछ। क्योंकि मेरे पास बंदे आते हैं ना, रेटें ऐसे करते हैं, मेरा माल माल टॉप क्वालिटी का खड़ा है, चीले ठीक है, और कैसा ही खड़ा हो चलो कोई दिक्कत नहीं, लेकिन वो रेट ऐसा बोलते हैं ना कि 220 लगा लो, 230 लगा लो, ये रेट ज़्यादा है आपका तो 320 ज़्यादा है। भाई जो समझदार है, जो हमेशा पालता है, जो हमेशा पालता रहता है ना, उस चीज़ को इस रेट का मालूम होता है। हर बंदे को रेटों का मालूम नहीं होता, वो अपने अंदाजे से मुंह से बोल देता है 220 तो वो दे रहा था, आप 230 ले लो। अरे भाई 230 230 में माल मिलता है, मिलता है, एक बार ट्राई करो। चलो आप जंग फार्म वाले तो कैसे ही दे देते हैं भाई, मैंने बहुत बार वीडियो बना ली कि ऐसे ऐसे करके दे देते हैं फार्म वाले, कोई दिक्कत नहीं है, ट्रेडर कैसा ही दे सकता है। लेकिन एक बार दिमाग में लगा के देखो भाई, आप खुद जाके मंडी से जाके एक बच्चे को खरीद को वहीं पे तोल के देखो उसे, क्या आपको क्या रेट में पड़ा। दिमाग लगा के सोचो, अच्छे बच्चे को खरीदना, ऐसे नहीं कि कचरा खरीद के आओ मेरे को तो ढाई सौ में मिल गया। अरे मेरे भाई, जब चीज़ जैसी क्वालिटी वैसा पैसा, ठीक है, जैसी जैसा अब वही चीज़ नहीं है कि जैसा गुड़ डालोगे ना उतना ही मीठा होगा, थोड़ा डालोगे थोड़ा और ज़्यादा डालोगे ज़्यादा, फ़र्क वही है। जितनी क्वालिटी लोगे जैसा पैसा देना पड़ेगा, ठीक है, क्वालिटी डाउन रेट डाउन, ये तो मैं भी मानता हूँ। तो ये बकरे जंगल के कलर के और सौ पचास बकरे क्वांटिटी में है, इसमें बॉडी वेट पच्चीस से पैंतालीस किलो है। और मैं आपको रेट का अंदाज़ा नहीं बताऊंगा भाई, हर बंदे के रेट बताने के बाद मेरे कमेंट पे मेरा दिमाग ख़राब हो जाता है सुनते सुनते। कोई कहता है ढाई सौ रुपये के जी बहुत माल है, मेरे भाई बहुत है आपके नज़र में तो आप लेते रहो। मैं मेरा बताना ऐसे फ़र्ज़ है क्योंकि मेरे को वीडियो में समझाना पड़ता है, एक बंदा नया बंदे को समझाना पड़ता है, पुराने बंदे जो चोट खा चुके हैं ना, और जो चोट खाने के बाद तो फार्मिंग में आते ही नहीं पहले बात तो, क्योंकि उसको ऐसा वो 220 230 वाले ऐसे बंदे लूट लेते हैं कि वो वापस दूसरी बार तो फार्मिंग का करना छोड़, वो बकरी की कभी शकल फार्मिंग में छोड़ना ही चाहता, लाखों के फार्म पे पैसे लगा देता, लेकिन फार्मिंग में सस्ता माल ढूंढता है।
ठीक है, बनाने को तो फार्म को लाखों रुपए, पंद्रह लाख का मैंने फार्म बनाया और फिर वो बच्चे लाता है सस्ता कहाँ मिल रहा है, सस्ता कहाँ मिल रहा है। ये चीज़ सोच के राजस्थान अजमेर आता है। तो सस्ता जहाँ मिल रहा है वो फार्म वाले ही देंगे, ठीक है। क्यों देंगे वो अपना तरीका हम अपने जानते हैं, भाई बंदा ऐसा नया आया है तो इसे सस्ता देना है। सस्ता देना मतलब उसके साथ वेट लॉस का पूरा प्रोग्राम बना के रखेंगे, भाई इसने इसका इतना देना है तो इतना वेट बढ़ा के मतलब लॉस करके देना, तब हमारा फ़ायदा होगा। तो नए बंदों के लिए, पुराने बंदे तो जानकार है तो वो समझदार है भाई हाँ ये इस रेट का ये माल है। और ये बात बताता हूँ, राजस्थान से जो गाड़ी जाके बेचती है ना माल यूपी एमपी में यहाँ जाके, तो वो मंडी से उठाकर आपको तुरंत दे देती है ना, तो आपके वहाँ जाने के बाद बीमार पड़ जाता है। तो वो इसी कारण से बीमार होते हैं मेरे भाई, थोड़ा दिमाग लगा के सोचो, बाकी कोई नहीं। जंगल से उठा के माल ले जाओ आप और अच्छे से केयर करके ले जाओगे ना तो गारंटी लिखता हूँ बीमार होता ही नहीं। आप बिना वैक्सीन के ले जाओगे ना तो भी नहीं बीमार होगा, ठीक है। ये चीज़ मैं समझाने के लिए वीडियो बनाता हूँ, ये नहीं मेरे को केवल माल बनाने माल बेचने के लिए वीडियो। मेरे पास ऑर्डर आते हैं मेरे भाई, जो पुराने बंदे कॉन्टैक्ट वाले हैं ना मेरे बंदे, जो समझदार है, जो भाई जानते हैं रेटों का, हाँ ये रेट चल रहे हैं माल, और जो जानकार नहीं है वो तो अपने दिमाग से रेट लगाता है कि ढाई सौ मिल जाता है, दो सौ बीस मिल जाता है। भाई आपकी मर्जी, जहाँ से लो, लेकिन लेने के बाद लूटी जो गई है, गारंटी है, ठीक है। वीडियो अच्छा लग रहा हो ना भाई, कमेंट करना, मैं और भी वीडियो बनाऊंगा। लाइक करना, अगर जितने ज़्यादा लाइक आएंगे उतना वीडियो बनाने का मुझे अच्छा लगेगा भाई, ठीक है। कमेंट बॉक्स में कमेंट लिखना। थैंक यू, धन्यवाद भाइयों। और भाई जिसके साथ जो भी हुआ ना वीडियो में कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकता हूँ। थैंक यू, धन्यवाद।